हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ भिंडी की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। इतनी मज़ेदार रेसिपी है ना फ्रेंड्स, यकीन मानिए कि आप इस रेसिपी को ना हफ्ते में तीन से चार बार तो ज़रूर बनाएंगे और आपके बच्चे तो बहुत ही मज़े से खाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिया है भिंडी, आधा किलो मैंने भिंडी लिया। आपको जितना बनाना है आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। भिंडी को मैंने अच्छे से धो लिया। उसके बाद हमें दोनों साइज़ को, साइड का जो हिस्सा है ना उसको हमें कट करके हटा देना है। उसके बाद हमें इस तरीके से चीरा लगा के इस तरीके से भिंडी को कट कर लेना है। तो मैं इसी तरीके से सभी भिंडी को मैं कट कर लेती हूँ और कट करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी भिंडी को चीरा लगा के इस तरीके से मैंने कट कर लिया है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पर इसे हमें मैरिनेट कर रहे हैं, तो इसमें मैं डाली थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा इसमें डालेंगे हम नमक। और इन सभी चीज़ों को डाल के हमें बिल्कुल अच्छी तरीके से इसे हमें मिला लेना है। मसाले की जो कोटिंग है ना बहुत ही अच्छी तरीके से एक एक भिंडी पे हो जानी चाहिए। ऐसे बनाने में जो है ना बहुत ही मज़े की ये रेसिपी बनती है। आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और वीडियो को तो बिल्कुल भी छोड़ के मत जाइएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एक एक चीज़ देखिएगा। मैंने इसमें कई टिप्स बताए हैं जिससे ये बहुत ही मज़े की रेसिपी बनती है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच के लगभग बेसन और बेसन को डाल के हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ज़्यादा बेसन का यूज़ नहीं करना है, बस यहाँ पर एक छोटा चम्मच मैंने बेसन लिया है। अब उसको हम इस तरीके से अच्छे से मिला देंगे और इस तरीके से हम कटोरे से इस तरीके से करेंगे ताकि जो नीचे जितना एक्स्ट्रा बेसन बच गया है ना और मसाला वो आपस में बहुत ही अच्छी तरीके से भिंडी पे कोटिंग हो जाए। तो देख सकते हैं यहाँ पर मसाला हमारा और जो है बेसन जो है बहुत अच्छी तरीके से कोट हो चुका है। अब चलते हैं हम दूसरी तरफ। तो दूसरी तरफ मैंने डाला है गैस पर कढ़ाई और उसमें मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। आप जो ऑयल खाते हैं ना आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अब तेल को यहाँ पर हम कर लेते हैं गरम और फिर उसके बाद मैंने इस तरीके से प्याज लिया है जिसको मैंने इस तरीके से देखिए इस तरीके से मैंने निकाल लिया है कट करके। और बस हमें जो है इसको हल्का सा फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बहुत ही हल्का सा हमें थोड़ा सा प्याज को फ्राई करना है। तो देखिए तो देखिए बस इतना ही हमें फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं करना है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो मैं सारा प्याज को निकाल लेती हूँ और फिर उसके बाद हमें यहाँ पर करना है भिंडी को फ्राई। हम भिंडी को फ्राई करेंगे ना इस तरीके से सब्जी बनाने में बहुत ही मज़े की रेसिपी बनती है। आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया भिंडी और भिंडी को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई करना है। तो बस इसे हम जो गैस के हाई फ्लेम पे इस तरीके से हम फ्राई करते जाएंगे। इस पे हमें इसको हमें तब तक फ्राई करना है जब तक ये बहुत ही अच्छी तरीके से एक जो ब्राउन ब्राउन सी लेयर ना आ जाए ना इस पर, तब तक हमें इसे बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई करना है। तो चले मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने भिंडी को बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। अब मैं भिंडी को निकाल लेती हूँ।
तो सभी को इस तरीके से मैंने भिंडी को निकाल लिया है। फिर उसके बाद वापस से मैंने उस कढ़ाई में ही तेल डाला है, मस्टर्ड ऑयल। आप जो ऑयल खाते हैं आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। फिर उसके बाद एक चम्मच के लगभग इसमें हम डाल देंगे कच्चा जीरा और जीरा को थोड़ा सा हम क्रिकल होने देंगे। जब जीरा हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से क्रिकल हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आप लहसुन का नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने पेस्ट डाल दिया, इसको थोड़ा सा अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। फिर उसके बाद मैंने ना यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसको मैंने बहुत ही बारीक चॉप किया है, उसको भी हम इसमें डाल देंगे। अब प्याज का जो है हमें ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा ही हमें थोड़ा सा बस ऐसे सोटे सा कर लेना है, बस सॉफ्ट सा कर लेना है, ज़्यादा हमें प्याज का कलर चेंज नहीं करना है। तो बस देख लें यहाँ पर प्याज भी अच्छे से हो गया है। अब यहाँ पर मैंने टमाटर को भी बहुत ही बारीक चॉप किया है, उसको भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ। मतलब एक तरह से आप इसका पेस्ट भी बना सकते हैं, दरदरा सा समझ लीजिए उसी तरह का है। फिर उसके बाद इसको हमें थोड़ा सा बस ऐसे ही पकाना है और पकाने के बाद यहाँ पर हम डालेंगे थोड़े से बेसिक मसाले। तो यहाँ पर देख सकते हैं टमाटर जो है काफ़ी हमने मैंने जो है चॉप बारीक चॉप करके लिया था, तो उसके हिसाब से टमाटर बहुत जल्दी पक चुका है। अब इसमें मैं डालूँ लाल मिर्च पाउडर, इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और इसमें डालेंगे हम धनिया पाउडर और इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इन सभी चीज़ों को डाल के अच्छे से पहले हम यहाँ पर मिला लेते हैं। अब क्या है ना फ्रेंड्स, इस रेसिपी में हम ना पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने वाले हैं और पानी का यूज़ नहीं करेंगे तो मसाला कैसे फ्राई होगा होगा। मैं यहाँ पर दूसरा चीज़ यूज़ कर रही हूँ, इससे ना हमारी रेसिपी बहुत ही मज़े की बनने वाली। तो यहाँ पर मैंने लिया दही, गैस का फ्लेम लो करके दही डालेंगे और डालते ही बहुत ही स्पीड में इसको चलाएंगे। ये देख सकते हैं मैं कितनी स्पीड में चला रही हूँ, बस इतनी की स्पीड में आपको चलाना है इसलिए कि दही आपका बिल्कुल भी फटे नहीं। और ये देखिए दही बिल्कुल भी नहीं फटा। बस अब इसको हम अच्छे से गैस का फ्लेम हाई कर लेते हैं, अच्छे से हम इसको फ्राई करेंगे जब तक जो है ऑयल ना छोड़ दे। ये देखिए ऑयल हमारा जो है मसाला अच्छे से छोड़ दिया है, देख सकते हैं ऑयल अलग हो गया है, मसाला अलग हो गया है, मसाला बिल्कुल दानेदार हो गया। मसाला जब अच्छे से फ्राई हो जाता है ना तो इसकी पहचान यही होती है कि मसाला एकदम दानेदार हो जाता है। चलें अब मसाला तो अच्छे से फ्राई हो गया है, अब हम डाल देते हैं इसमें फ्राई की हुई भिंडी और भिंडी डाल के हम इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से हम इसे चला देंगे, मसाला बिल्कुल आपस में भिंडी में लग जाए। अब उसके बाद क्या करेंगे, जो हमने जो प्याज को फ्राई करके डाला था ना, रखा था ना, उसी को हम इसमें डाल देंगे और डाल के हम इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर ना प्याज को हमें नहीं पकाना है, यानी कि नहीं गलाना है। इसका जो क्रंची क्रंची सा जो मतलब फ्लेवर आता है ना, बहुत अच्छा लगता है खाने में। अब थोड़ा सा गैस का फ्लेम लो कर देंगे और ढककर हम ना थोड़ी देर के लिए हम इसे पकाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने थोड़ी देर के लिए मैंने ढक कर पका लिया और ये देखिए माशाल्लाह इसका रंग कितना अच्छा आया और ये देखने में कितना टेस्टी लग रहा है ना। तो यकीन मानिए फ्रेंड्स, दिखना ही जितना ये दिखने में अच्छा है ना, उससे कई ज़्यादा ये खाने में बहुत ही टेस्टी। आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा, तब आपको पता चलेगा।
और ये जो प्याज है ना एकदम क्रंची क्रंची सा है, प्याज तो गला नहीं है, बिल्कुल क्रंची क्रंची सा बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। ऊपर से मैंने डाल दिया है बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और इसे मैं मिला देती हूँ। अगर आप चाहें तो आप यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर सकते हैं, पर मैं ऐड नहीं कर रही हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी भिंडी की सुपर टेस्टी सब्जी बनकर हो गई है तैयार। कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इससे पता है क्या होता है कि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी, आप मेरी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाएंगे। तो चले फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।